हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं झटपट बनने वाला नाश्ता बिल्कुल मार्केट स्टाइल में और कुछ ही चीज़ों से जो हमारे घर में ही मौजूद होती हैं, घर में हमें इजीली मिल जाती हैं। तो ये देखो, ये है झटपट बनने वाला नाश्ता, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कुरकुरा। इसके लिए हमें चाहिए एक ग्लासी चावल। चावल आप छोटा या बड़ा कोई सा भी ले सकते हो, उसको हमें कम से कम तीन से चार घंटे के लिए भिगो देना है। भिगोने के बाद उसको हमने पानी, जो उसका पानी है उसको निकाल देना है और मिक्सी में पीस लेना है और उसमें दो लहसुन की कलियाँ ज़रूर डालनी है फ्लेवर के लिए, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं कि हमारा कैसा पिसा। देखो थोड़ा सा लिटिल बिट ऑफ दरदरा है और इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स और नमक और इसको अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे, फेंट लेंगे, अच्छे से फेंटेंगे क्या जो हमारे जो नाश्ता बनेगा वो कुरकुरा बने। जितना इसको फेंटेंगे उतना ही कुरकुरा बनेगा। और इंग्रेडिएंट्स में हमें सिर्फ आलू और प्याज चाहिएंगे और कुछ भी नहीं इसके लिए। तो देखो इसको अच्छे से मैंने फेंट लिया है और अब मैं प्याज चॉप कर रही हूँ। मतलब आप नॉर्मल इतने भी चॉप कर सकते हो, आप लंबे भी काट सकते हो, जैसे भी आपको अच्छे लगें। छोटे बड़े प्याज वो आपकी चॉइस है। और आलू को जो है, आलू हमें बॉयल लेने हैं। आप चार की जगह पाँच भी ले सकते हो, पाँच की जगह चार भी ले सकते हो, मतलब तीन चार पाँच, वो आपकी चॉइस है। आलू ज़्यादा पसंद करते हो तो ज़्यादा डाल लेना, कम पसंद करते हो तो कम डाल लेना। और फिर इसको अच्छे से मैश करने के बाद हम मिक्स कर लेंगे। सिर्फ हमें इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत होगी इसको बनाने के लिए। अब हम एक बैटर की तरह इसको गूंदेंगे अच्छे से कि जिससे जितना भी हमारा मसाला है सारा आपस में मिक्स हो जाए, आलू प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको सॉफ्ट करेंगे कि जैसे हम मतलब बेसन के पकोड़े बनाते हैं उस टाइप से हमें इसका बैटर रेडी करना है। मतलब बहुत पतला नहीं रखना, बहुत मोटा नहीं रखना इसको, मतलब नॉर्मल कंसिस्टेंसी में रखना है कि मतलब हमारे जो पकोड़े हैं वो अच्छे बने और क्रिस्पी बने। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी हमने ऐड करके इसको अच्छे से कर लिया है, फुला लिया है और करीबन पाँच से सात मिनट के लिए उसको छोड़ देना है। फिर उसके बाद आपको पकोड़े फ्राई करने हैं, ठीक है। और ऐसे ही ऑयल चढ़ा के जैसे हम पकोड़े बनाते हैं, थोड़ा सा ऑयल चढ़ा लें, मतलब आधी कढ़ाई, और उसके बाद धीरे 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 करके, और जो आपकी फ्लेम होगी वो मीडियम रखना, बिल्कुल स्लो नहीं रखनी, बिल्कुल हाई नहीं रखनी, सिर्फ मीडियम ही रखनी है। मीडियम फ्लेम में ही अच्छे बनेंगे क्योंकि अगर आप हाई रख दोगे तो बाहर से पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और थोड़ा थोड़ा हल्के हल्के हाथ से पहले इसको होने देना, फिर उसके बाद आप अपनी चम्मच या करछी के मतलब हाँ मतलब करछी से इसको थोड़ा थोड़ा हिला के देखना कि थोड़े थोड़े पक रहे हैं या नहीं पक रहे हैं। अभी थोड़े थोड़े टाइट होने लग गए हैं, इट मीन्स ये पकना शुरू हो गए हैं। तो अब मैं इसको हिला हिला के देख रही हूँ। अभी तो ये वाइट है, बट ये गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसको पकाना है। और ये हम चाय के साथ या चटनी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ हम इसको खा सकते हैं। और इतने स्वाद होते हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं, बाहर बाहर से बिल्कुल कुरकुरे होंगे। आप इसको आधे घंटे के बाद भी अगर खाओगे, आधे घंटे के बाद भी ये उतने ही कुरकुरे मिलेंगे आपको खाने के लिए। और इसको धीरे धीरे करके हम फ्राई करते रहेंगे। फ्राई करने में कम से कम तीन से चार मिनट हमें लगेंगे।
जैसे अब मकिन्स होते हैं ना, समझ लो उसकी तरह ही तीन से चार मिनट ही लगेंगे इसको फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। क्योंकि हमारे जो आलू हैं वो भी बॉयल हैं, ठीक है, और जो हमने चावल लिए थे वो भी हमने भिगो के लिए थे तो चावल भी ऑटोमेटिकली पका हुआ है हमारा। और नमक, मिर्च, मसाले इसमें डले हुए हैं और प्याज को थोड़ा सा कुरकुरा ही रखना चाहिए, अगर हमें भजिया टाइप्स कुछ ऐसा कुछ चाहिए तो। और बहुत ही स्वाद बने थे ये, बच्चों को तो इतना मज़ा आया खा के। और देखो अब गोल्डन ब्राउन हो गए हैं ये हल्के हल्के तो मैं इसको प्लेट में अपनी ट्रांसफ़र कर लूँगी। और गाइज़ आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करें एक बार। रेसिपी इतनी इजी है और इतनी इंस्टेंट बन जाती है कि आपको पता ही नहीं लगता दस मिनट के अंदर कोई भी अगर आपका गेस्ट आता है तो दस मिनट के अंदर आपका नाश्ता हो जाता है तैयार। और अगर आपको कभी ये हो कि इंस्टेंट बनाना तो गर्म पानी में चावल को भिगो लें तो गर्म पानी में भिगोने से चावल जल्दी से फूल जाएँगे। और फिर उसके बाद उसको पीस लें, अगर जल्दी बनाना है तो। अगर आपके पास टाइम है तो उसको जल्दी मतलब कम से कम चार पाँच घंटे के लिए भिगो दें तो वो नॉर्मली भीग के अपने आप फूल जाएगा। बट अगर इंस्टेंट चाहिए तो दस मिनट के अंदर गर्म पानी में वो फूल के एकदम बड़े बड़े हो जाएँगे, चावल आपका डबल साइज़ का हो जाएगा, फिर आप उसको पीस सकते हो। और ये खाने में इतने स्वाद लगते हैं गाइस, बच्चों को मज़ा आ जाने वाला है। आप लंच में भी दे सकते हो और बच्चों को इवनिंग स्नैक में भी दे सकते हो, मतलब स्कूल के लंच में भी इसको पैक करके दे सकते हो। ये करीबन एक से दो घंटे तक ऐसा का ऐसा ही रहेगा एज इट इज़. तो गाइस अगर आज की रेसिपी मेरी थोड़ी बहुत भी आपको अच्छी लगी हो तो please like share comment subscribe करना ना भूलें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, ऐसी ही एक न्यू रेसिपी लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। Thank you so much, bye bye.